मथ्य प्रदेश में कोरोना पैर फैलाता चारा है अब ग्रामिन छेत्रों में भी संक्रमन से ग्रस्त मरीजों में इजाफा शुरू हो गया है शाजापूर छेत्र के काला पीपल में कॉंग्रेस विधायक कुनाल चौधरी के कोरोना संक्रमित होने की खबर मिली है कॉंग्रेस विधायक कुनाल चौधरी के कोरोना संक्रमित होने की छेत्र में फैली खबर के बाद हड़ कंप मचाया हुआ है कॉंग्रेस विधायक कुनाल चौधरी कुछ दिन पूरव ही पूरवमंतरियों के मीटिंग में शामल हुए थे प्रशासन चांच में जुटा है कि वे किन किन से मिले थे आपको बता दे कि मत्यर प्रदेश में कोरोना संक्रमित का आंकडा लगातार बढ़ता ही जा रहा है ऐसे में काला पीपल विधायक कुनाल चौधरी कोरोना संक्रमित पाई गए है जो कि एक चिंता का विशय है कुनाल चौधरी के होने वाले सभी कारेक्रम रद्द कर दिये गए है चर्चा है कि कई पूर्व मंत्री कोरोना की चपेट में आ सकते हैं कोविट के इस बहंकर महामारी के दोर में लोगों के संकट के बीच में काला पीपल विधान सपा में जिस एतिहासिक रूप से अन सेवा समीति ने कार किया लगातार लोगों को लगभग 25 दिन से भोजन, भोजन के साथ कच्ची सामगरी जो बाटने का काम किया लगातार मानोता के लिए मिसाल पेश करी है मैं बदाई देना चाहूँगा अन्न सेवा समीति को जिनोंने बहतर रूप से बहतर परिणामों से सकारात्मक्ता के साथ इस कारिक को किया इस अच्छे कारिक के लिए सभी समीति के सदस्यों को बदाई क्योंकि मानव ही मानव के काम आता है और मानवता की इस बात को जो उन्होंने दिखाने का काम किया मानवता को करने का काम किया और गरीब मजदूरों तक रसत पहुचाने का काम किया इसके लिए मैं वापस पुना अपनी विदान सब्बा काला पीपल की अन्न सेवा समीदी को बहुत बदाई बहुत शुपकामना ह और उम्मीद करता हूं कि लगातार इसी तरह आगे भी लोगों की सेवा में बढ़ चड़के काम करेंगे बहुत बहुत बढ़ाई धन्यवाद शाजापूर से मुकेश अहिरवार के रिपोर्ट